कि वही रंग योग में कुछ योग की क्रिया यहून को थोड़ा बता देते हैं कल भी बताया था आज थोड़ा संकेत दुबारा से कर रहे हैं तो कपाल भात ही करते रहे हैं कि वही रंग योग में बहुत रूची है लोगों कि जो प्रिया प्रधान होता है उसमें अक्सर मन थोड़ा जल्दी तिक जाता है तो जो थोड़े सबल है वो मेरे साथ कर लेना और जिन की उम्रें 50 के आस्पास है या उससे उपर है तो कपाल भाती कर लेना तो जो जवान है वो मेरे साथ कर सकते हैं जैसे सूरी नमस्कार शास को भरा पीची ते लिए शास को छोड़ा आगी आ गए माता गुतनों से लग तो दहीने पैर पर बैट गए ऐसे लिए फिर एसे उट गए खड़े हो करके या कुछ तमाशा थोड़ी बेगने आए को कर लो जासे वाबा कर रहा है फिर भाया पैर आगे फिर दहिना आगे फिर आए फिर आए फिर एक पर देखें शास अंदर बर के हाथ पीचे फिर दाइने पर बैठे पिर दाहिना पर बैठ शास पे बैठ ओर पिर दाहिना फिर हके यह फिर वा ऑन शुट एब इसको आप कितरी बार कर सकते हो इसको फटीस में से लेकरटे 10 हुआ कर सकते हूं तो आपका पूरा शरीर एकम सधावा हो देए अब अगला भ्यास कराते जवानों के लिए जिनको जंगाओं को भुजाओं को बहुत खुब्सुरत बनाना है वेद का मंत्र बोलिए अस्मा भवतु नस्तनों वेद भगवान कहते हमारे शरीर वच्र की तरह होने चाहिए बलकी उपास ना करो अगला अब सुन्दर बनना आपको पूरी ताकत ऐसे लगाओं शॉस्वर्किल ऐसे ऐसे टाइट कर दें पूरी श्रीर को कहीं जिम जाने की जोड़ी तीसरा ऐसे ऐसे पास पास दस दस भार कर लेना रोच एक शॉस्वर्क अब्यास असे अब यह देखो अब हम आखाड़े में आगे हैं और वह भी जूना अखाड़े में वे आखाड़े में तो दंड़े बैठेंग ना लगे तो अखाड़ा कैसा महारा तो चुछ अब आज समको अब दो तीन बार से जादा मत करना पहले दिन ने तो फिर दूखेंगे तो सब्सक्राइब जिंगाने फुजाएं पुरा शरीन ना ऐसे मजबूत होना तुपी एक तो थी अब सब्सक्राइब जैसे टरौर खुब्सुरत बनाना थो पैरे तो किसी की सान्ग मुकावर्णा तो ताल ठोकते थे ते तो फ्राज़ा तेरी माने दूध पिलाया है कि अब दूध तो पिया ही नहीं को खोला पेशी पीशिए रखी है चलाए यहां तो यह आधा तो सब सकते से अधरला या हीला एक-एक सरीर कि मॉइसी ना फूल की पंखड़िएं की तरह खिली हॉनगी है मंहाना शाइज सब को बहत वल्वान होना चाहिए ग्लियस्थ भोया सड्यासी रात भूल हॉनों भी आजा से भी जादा वल्वान होना चाहिए औरे विद्धोर अब गुरॉद्धे इनका नाम ये है हनुमान गधाफ थे घंड पाफ गड पातित थे रिग है से रोड पानदी की रोबाव गडिन खेला बट गलवांग है कर आधि रंग इनकैसे की हर्वान जी महराज की अब जय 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 बोलते रहते हो हर्वान जी की तरह दंड बेठा तो लगाते हैं कितने बल्वान है देखो तरी इस तरी आए एक जम प्री गुरू चरण सरोज रज़ ते जे मानम कुल सुधार मेरे साथ साथ कर देखो रभी मलजसो जोदाय कफर जार मुद्ध हीने चनु जानिगे शुमिरव पवन कुमार बलव दी बीत्या देहु मुए खरव खले सभीकार जै हनुमान ज्यान गुन सागर जै कपेश के हुलों के उजागर राम दूत यतु जित बलिधामा अंजनि पोत्र पवन सुथनामा महावीर मित्नु वजरंगी कुमतिनिवार सुमतिगे संगी कंचन बरग विराज सुवेशा सालन कुल डल कुल की सिगेशा आठ बजे और इखजा विराजे साधे मूझ जने हुथना ये नामी इसका हनुमान दंड था जबी करते हैं संकरस्वन के सरी नंदन तेय प्रताप महादग वन्दन विध्यावान गुरियति जातुर रामखाजिकरिवेगो आतुर प्रभु चरित्र सुजिवेको रसिया रामलखन सीतावन वसिया प्रभु पतिगीनी बहुत बढ़ाए तुमा मप्रिय भरते सब्सक्राइए अस बदन तुमारो जस्रगावे असके स्रीपतिकर्थ लगावे अप्पा लट्ट था अप्पा लट्ट था हनुमान जी बनाना पूरा सब को आजकर बच्चों की वहनुमान जी और मिंचे पड़े प्रसिद्ध ये रहाए सनकादी की ब्रम्हादी मुझीता नारत सारत सैत यही सा यम गुमेर दिगपाल जहाते समी को भी नी कैसे कैये कहाते कुम्युपकार सुप्रीवई दीनहा राम मिलाए राज पहले नहाँ कुमरो मंत्र भिवेश नमाना लंके स्वर्भय सब जग जाना जुग सहस्त्यों जन परिभान नील्यों हुताए मजुर्पन जाना अब ये दो लाश्ट वाले तो सब को करने पड़ेंगे अब सर्पर धंडोर मिश्चित दुर्गम काज जगत के देते शुगम अनोग्रे तुम रेते नाम दुवारे तुम रख्वारे आप ना जया विन पैसाए तुम दूहें तुहारे शरणा विबर्ख्षक काहूं को डरना आप अपर देज समारों आपे तीनु लोग हाँक देगापे ये तीनु लोग हाँक देखा पे तमसे भी आपरन से यह चलो लाश इसका मिस्षर देन ये तो सब कर सदे भूख प्रिशात निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे, नासे रोग हरे सम पीरा, जपत निरंदर हनुमत फीरा, अंकट से हनुमाद शुणावे, मन क्रम बचन ध्यान जो लावे, सब पर राम तप से राजा, निके का जिशकल तुम साजा, और मनो रत जो कोई लावे, सोई अमित जीवन भलिपावे, जारों जुग परिकाप तुमारा, है परसेति यगति उधियारा, सादु संति के तुम रखवारे, आपी काल, हाँन वन थाल, सादु संति काल, अस्त से इधिनवा निधिके दाता, अस्वर देन जाने के दाता, रामुरसायन तुमरे पासा, सदार हो रखु पसिके दासा, पूरे भजन रामुजी को भावे, जनम जनम के दुखु विश्राओ, अन्दिकाले लगुवरे बुर जाए जहां जन्म हरिभग दिकाहाए और देवका चित्चन धरहे हनुवत से सल्व सुप परहे संकट कटय मिटे सम पीरा जू सुपिरे हनुवत गल्वे अंग जे जे अनुमान भुशाई क्रिपा करो गुरु देवकि नाही जू सत्वार पाट कर जोए जोटे बंदि महासुवत गोई तो ये पड़ हनुमान दलेजा ओए सित्चाक्षे गोएजा फुल सीदात सदाहरी तेरा इजे नात रचे महनेरा अबन धनेशं कट हरण मंगल मूरती रूप राम लखन सीदा सहित्च देवसों सुर्भू पुली हनुमान जी महराज की जये अर्यादा प्रशुत्तम शिराम चंडर की जये योगेश्रश किष्ण चंडर की जये तो तो वोट करके ऐसे अपने महापुर्शू को समन करो और जैसा वो जीते थे ऐसे खुजी ये एक चरण हुआ अब अगले चरण में ले चलते हैं अभी पंजाब प्रांत के बीजेपी के अध्यक्ष बने हैं दलित परिवार में पैदा हुए हैं पल्लेदारी करके यहां तक पहुँचे हैं पुझे महाराश्री का आश्रिवाद लेने के लिए एक बार जोदार भनेंदर भाई विजय सापला जी का जो हुश्यार पुर्शे सांसद भी है और महाराश्री हिंदुस्तान में और दुबई तक में जाखर के पल्लेदारी की वो अपने हाथों से सारा जो कहते हैं नहीं कि आदमी तो भाई जो है यह समाज में जिनको ऐसा समझा जाता है कि कुछ नहीं कर सकता तो आदमी पुरशार से करे तो मैंने कहा ना भगवान और सारी दैवी शक्तियां भी इसको आश्रवाद देती हैं तो सब के और से बहुत बहुत आश्रवाद है भाई विजय सांपल जी को और राजय मंत्री भी है किंद्र सरकार में भी पुझे मुनिज महराद जी कभी आश्रवाद ले रहे हैं तो आज अखाडे में आपको अखाडे वाला योग करवाया है तो अब आपको अगला योगा भ्यास का क्रम जिसमें आपको कल बताया था ना मोटापा कम करने योगा भ्यास फिर मेरुदंड के लिए योगा भ्यास मुधुमेह के लिए योगा भ्यास यह सारे योगा भ्यास होंगे थोड़ा कपाल भाती कर लोगा कपाल भाती तो बहुत अच्छा करते हुआ और कपाल भाती अनुलों बिलों तो महराजी भी करते हैं इसलिए कपाल पर भाल पर ललाट पर इतनी तेजस्टिता रहती है प्रत्यक्ष प्रमाण है प्रत्यक्ष की प्रमाण है तो महराजी का थोड़ा पांस मिनट का अशिर्वाद हो जाए आपका कपाल भाती का एक राउंड हो जाएगा एक आप भृति है भारत की यह भूर जिसमें पुझे योगरिशी स्वामी रामदेव जी महराज का यह पुर जीवन्त बनाता है ऐसी इस जीवन्त ता मैं जहां जीवन मुखर होता है जो सुप्त जीवन है अग्यान मैं आवरत जीवन है उस जीवन के जागरण के लिए यह सारी क्रियाएं है जीवन जागरती के लिए जीवन में चैतन नेता है सुर्यदे से लगबग दो गहंटे चौबीस नट पहले का काल अम्रत काल कहता है इसे ब्रह्म महूर्थ कहते हैं और जैसे ही सूरज की पहली किरन धरती कुछ होती है उसे प्राते काल कहते हैं लेकिन प्राते काल से पूर्व और निशान्त के बीच का काल निशा का अंत और प्राते का प्रारंभ उसके बीच का काल जो दो गहंटे चौबिस मिनट का काल है उसे ब्रह्म महूर्थ कहाँ गया लगज़ दाही घंटे प्रात्य काल के बाद पुर्वान काल पुर्वान काल के बाद मद्यान फिर अपरहन फिर संध्या काल संध्या और रात्री के बीच में भी एक और काल है उसका नाम है प्रदोश काल और फिर रात्री और फिर रात्री के बाद यानि वो निशा और निशा का अंत तो जब निशांत होता है निशा का अंत होता है उसमें शैया त्याग देनी चाहिए उसमें शैया पे न रहे हम बिस्तर पर न रहे हम तो ये जो ढ़ाई घंटे है लगबग दो घंटे 24 मिनट या धाई घंटे का जो काल है इस काल में योगा अभ्यास है प्राणयाम है, प्रत्याहर है धारना ध्यान समादी है अत्वा उसकी भी पूर्व की जो आरंबिक अवस्थाएं यम नियम आसन आदी तो ये जीवन जागरती के लिए बड़ी बात है तो ये धाई घंटे आपके इश्वर को समर्पित हो स्वैम के लिए आत्म जागरन के लिए पश्यमी मनुवज्यानिकों ने असफलता के कुछ सूत्र बताएं तो जितना भी ये वेस्टरन साइकलोजी, पैरा साइकलोजी है उसमें चौबीस कारण बताएं है फेलियर होने के, असफल होने के उन चौबीस कारणों में जो पहला कारण है असफलता का कि वेक्ति सफल नहीं हो सका जीवन सार्थक नहीं बन सका जीवन सिध्धी में बाधा रही अत्वा जीवन पूरा खिल नहीं सका पक नहीं सका जीवन में परिपक्वता नहीं आई तो जो महराजी कल पूर्णता की बात कर रहे थे तो जीवन में जो वन्य से पूर्णता है वो पूर्णता नहीं आ सकेगी इस एक कारण से अगर वो है तो तो जीवन की असफलता के 24 कारण बताए और उनमें पहला जो मुख्य कारण है वो है प्राते काल में नजगना तो जो दो घंटे चौबीस मिनट का जो काल है इसमें आप सोय हुए हैं और सूरे का अभिनंदर नहीं कर रहे हैं तो ये असफल रहेगा जीवन ये वेस्टरन वर्ड ने पश्चिमी मनवे ग्यानिकोंने जो केवल देह कुई सच मानते हैं जो अतियंद पदार्थवादिय जडवादिय जो बजार की संस्कृती है जहां में केवल देह के सौंधर है और आकरशन कोई जीवन माना और जिनका दर्शन जीवन का केवल देह है और जो देह के प्रदर्शन में उनसे अधिक और कौन निपण होगा तो उन्होंने भी ये माना है कि सोया हुआ आदमी कुछ नहीं कर सकता तो ये जो महराज ने भारत को जगाया है, विश्व को जगाया है तो सफलता का एक सूत्र तो ये है Awakening is the key to success Awakening is the key to success तो ये चाबी एक हाथ में है हमारे सफलता की और बस जगें आप तो महराज ने पुरे देश को जगाया है, विश्व को जगाया है और उसमें भी कहीं है प्रणयाम, वो ध्यान दारनाएं हो जाएं उसमें भी कहीं योग अभ्यास हो जाएं तो बात कुछ होगी प्रतिर नहीं है, अपने प्रति सचेत नहीं है स्वेहम के अध्यकारों के प्रति, सत्ते के प्रति अपनी उड़जा, ओज, आभा और अपने पूरे सकल अपने अस्तित्तों के प्रति जो सजग नहीं है उसे कौन सफल बनाएगा तो पूजय महराजी का जो उड़्यम है कि अपने अस्तित्तों के प्रति अपनी सत्ता के प्रति स्वेहम के प्रति हम एक प्रतिबद्दता पैदा करें एक खुद की कमिट्मेंट हो हमारे बेतर अपने लिए कमिट्मेंट हो तो ये जो आप कुछ कर रहे हैं ये self commitment है अपने लिए आप commitment हैं कि हमें कुछ करना है तो आत्म विकाज के लिए, आत्म जागरण के लिए, आत्म सौंदरे के लिए ये बड़ा आवश्क है, एक और बात कहूंगा मैं जो वेक्टित तो है, personality है, personality development का इससे बड़ा और कोई उद्यम नहीं हो सकता जिसमें देह, कांती, आपकी रूप, रंग, बरन और ये बाहर की जो चीज़ हैं ये तभी खिलती हैं, इनमें तभी सौंदरे आता है जब इसकी cells activate हो, हमारी पुरी body में एक trillion cells हैं एक trillion cells, योगा भ्यास करने से, ये सारी cells activate हो जाती हैं उनमें प्राण पहुंचने लगता है, oxygen पहुंचने लगती है और फिर वो workout के लिए तैयार है, फिर वो काम करना शुरू कर देती है तो जो योगा भ्यासी नहीं है, जो प्रनायाम करना नहीं जानते उनकी लगबक दो, ये जो trillion cells हैं, उनमें से लगबक कोई एक चौथा ही काम करती है बाकी सब सोही पड़ी है, या कि वो deactivated रहती है तो ये प्रनायाम की प्रक्रिया है, अपनी सारी cells को जगाने के लिए एक और बात, जो पतंजली सूत्र है तदा दरश्टू स्वरूपे वस्थानम जब दरश्टा आपने स्वरूप में लौट कर आता है, तो वो एक बड़ी अवस्था है दरश्टा आपने स्वरूप में लौट कर कम आएगा? जब ये activation होगी तो ये activity आपको बताई जा रही है और इस activity से ही आप इश्वर से connect होते है तो ये activity आपको connect करते है इश्वर से इश्वर ये गुणों से, इश्वर ये ऊड़ जा से और फिर आप में ये जैसे connectivity आती है तो तीसरी चीज और पैदा होते है उसका नामे creativity तो जैसे आप ये योगा ब्यास की activity करते हैं सुभ है इश्वर से आप connect हो जाते हैं थू प्रनायाम तो एक्टिविटी आपको connect करती है इश्वर से उसका नाम होआ connectivity और उसका फिर पर नाम है तीसरा वो है creativity तो आप creative हो जाते हैं आप सरजन शील हो जाते हैं तो कुछ एक अच्छी चीज आपके हाथ लगती है तो जीवन की सेश्टता उसके माधुरिये और उसके पावित्र को जगाने का ये संकल्प है और हम पूझे महराजी के कृतक के हैं हम भारतवासी हम अत्यनत करतक के हैं उनके उन्होंने देश को जगाया है कल मैंने एक बात कही थी वो थोड़ा कम समझाई होगी आपको तो पिर से उसकी पुन्डरा वर्ति करूँगा कि हम महाभगवान हैं भारत के लोग हमने उस युग में जीवन लिया है जहां कोई एक जगाने वाला पुझे योगरिशी रामदेव जैसा महामानव आया है हमारे बीच में उनके उपकार सच में बहुत हैं इस धर्ति के प्रानियों के लिए मैं पुझे महराजी के इस उद्यम के प्रति उपकरत हूँ और अनुग रही थे हम और वो इस तरह से उनके जागरण के ये जो संक घनाद है ये जो उनका नुष्ठान है निसंदे मानवता पर उनका उनका योगकार है उन्हें प्रणाम करते हूए मैं अगर अनुमत ही देंगे तो करम कांड के लिए नक्ते जाओंगा हरियो एक बार सब के और से बहुत भाद अभिनंदन पुझे महाराश्री का पुझे मुने महाराश्री का भी एक बार सब के और से पुना बहुत भाद भाद बंदन अभिनंदन प्रणाम पुझे महाराश्री मुझे प्रीत ही होती है अनन्यभाव होता है फिर अपना ही सुरूप उसमें दिखता है तो महराश्री जितनी अनुसंसा प्रसंसा जितनी महिमा वो मेरी गा रहे थे तो वो सारी महिमा उनहीं को समर्पित है क्योंकि उनको अपना ही रूप में मुझ में दिख रहा है तो दरसल उनही की महीं बाति जो मुझे सुना रहे थे वह हमारे इस सुन्यास के पुरोधा है वह स्वयम जागरन के पुरोधा हैं कि अत्यम्त प्रीती हैं हुआ पर बात हुई एक बात बताके फिर पोरा प्रणायाम ध्यान का अभ्यास कराएंगे फिर आज आपको सारा जो आसनों का अभ्यास वो भी अंत में कराएंगे संबरे साथ बोलिये प्रीति-पूर्वग धर्मानुसार यथा योग्य विवेक पूर्ण एवं न्याय पूर्ण व्यवार आचरण वपूर्शार्थ ही जीवन का सत्य है अब ये पांच शब्द और बता दिया आपको व्यवार को लेकर के बहुत कन्फूजन्स और एक बात मैं सुनता हूं अक्सर कही लोगों की मुक्सि मैं सुनता हूं बर ये अदमे व्यवारिक नहीं है इसको व्यवार नहीं आता है ये व्यवार कैसे कैसे होना चाहिए इसके पांच शब्द बोले कैसा होना चाहिए व्यवार बोलो क्या सब्द था आभी तो बोला आपने प्रीति पूरुवा कैसा होना चाहिए व्यवार बोलो और प्रीति का सबसे बड़ा केंद्र क्या है सब में एक सचिदानंद परमात्मा का दर्शन मृत्यों हो सम्रित्यों आपनोत ये नाना एव इह पश्यत यस्तु सर्वानी भूतानी आत्मा एव भूत्विजानत तत्रको मोह कह शोकाः एकत्वम अनुपश्यता जो पुझे चिदानंद जी महराजी में आत्मा है जो शद्धामई भगवती जी में आत्मा है जो भाई विजय सापला जी में आप सब शद्धामई माताओं में पिता तुल्ले बुजर्गों में और हमारे आत्मा इन बच्चों में जो आत्मा है वो हम सब का एक ही सर्वात एक ही सच्चिदानन्द आत्मा सब हम सब जीवों में सब जीवात्माओं में एक ही सच्चिदानन्द परमात्मा का प्रकाश है सब उसी की जियोती से उसी की प्रकाश से उसी की आलोक से जियोतिरमे प्रकाशित आलोकी तो जब सब में एक भगवान का दर्शन होगा तो सब से क्या होगी बोलो प्रीती मैं जिसमाने जनमदिया उसको ऐसे ही प्रेम करता हूं कि ये मेरे भगवान का मूर्थ रूप है पिता से, गुरू से और आप सबसे मैं आपको एक बहुत रहस्य की बात बताता हूँ मैं जब तक कोई दूसरे मंदिर में या किसी देवस्थान में ले करके ना जाएं मैं खुद नहीं जाता इसका मतलब ये नहीं कि मैं कोई मंदिर में जाना मुझे अप्रीति कर है, ऐसा नहीं है मैंने क्या स्विकार कर लिया ऐसा हनो, ऐसा हो गया कि मुझे सारे ही सुरूपों में भगवान का रूप दिखता है इसलिए कहीं जाने की ज़रूरत कहां रहे पानी मेमीन पियासी रे मोह सुन सुन आवात अहांसी आत्म जान विना नर भटके कोई मत्वरा कोई कासी जैसे म्रिगान आविक स्थूरी बनबन फिरत उदासी जागो ध्यान धरे विदी हरे हर मुनिजन सह साथासी सो तेरे घटमाई विराजे परम पुर्श अविनासी है हां जिर कही दूर बतावे दूर की बात निराशी कहे कबीर सुनो भई सादो गुरु बिन भ्रमन जासी रे मोह सुन सुनिया आनन्द स्रोत बहराँ पर तू उदास है अचरज है जल में रहके भी मचली को प्यास है पूलों में जो सुवास एक में मिठास है भगवान का तु विश्र के कणकण में वास है आनन्द स्रोत बहराँ पर तू उदास है टुक ज्यान चक्षु खोल जरा देख तो सही टुक ज्यान चक्षु खोल जरा देख तो सही टुक ज्यान चक्षु खोल जरा देख तो सही जिसको तु ढूंडता वो सदा तेरे पास है अत्रत है जल में रह कि भी मचली को प्यास है कुछ तो समय निकाल आत्मशोधी के लिए कुछ तो समय निकाल आत्मशोधी के लिए नर जन्म का उतेशन के वल विलास है आनंद सोत वहरा पर तूदास है आनंद सोत वहरा भी भी मुदास है आनंद मौक्षका नपास केग दब तलक तू जब तलक प्रकाश इंद्रियों का दात है तू जब तलक प्रकाश इंद्रियों का दात है अच रज है जल में रहके भी मचली को प्यास है आनंद स्रोत बहरा पर तू उदास है अच रज है जल में रहके भी मचली को प्यास है